भगवान श्री कृष्ण गीता के माध्यम से मानवता को संदेश देते हैं। भगवान कहते हैं, अहमात्मा गुडाकेश सर्वभूताशय स्थितः। भगवान बोलते हैं कि मैं सब भूतों में उनके हृदय में स्थित आत्मा हूँ। जब हम किसी को बाहर से देखते हैं तो उस व्यक्ति का हमें रूप दिखता है, उसका शरीर दिखता है, उसकी शक्ल दिखती है, उसका चेहरा दिखाई देता है, उसके वस्त्र दिखाई देते हैं, उसने क्या आभूषण पहने हैं वो दिखाई देता है, परंतु उस व्यक्ति का जो आत्म तत्व है वो हम देख नहीं पाते हैं। हम बाहरी रूप रंग में ही अटक जाते हैं, परंतु आत्मा की तरफ, उस चैतन्य की तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता। जैसे कोई व्यक्ति किसी बिल्डिंग को देखता हो, बाहर से किसी मकान को देखता हो, तो मकान की बाहर का जो एक्सटीरियर है, उसका जो पेंट है, उसकी जो दीवारें हैं, बाहर कितना पार्किंग स्पेस है, कितनी गाड़ियां खड़ी हैं, ये सब दिखाई दे जाता है, परंतु भीतर कौन बैठा है, कौन लोग बैठे हैं, ये दिखाई नहीं देता है। सिर्फ बाहर बाहर से हम चीज़ों को देखते हैं, परंतु भीतर से नहीं देखते। भगवान श्री कृष्ण समझाने की कोशिश करते हैं, बताते हैं गीता के माध्यम से कि मैं ही वो गहनतम केंद्र हूँ, गहन से भी गहन केंद्र जो सबके भीतर स्थित है, मैं ही वह हूँ। अगर हम स्वयं को समझें, अपने केंद्र को समझना शुरू कर दें, तो हमें कृष्ण तत्व भी समझ आ जाएगा, वो तत्व जो सबके भीतर है। दूसरे लोग तो ये बात ठीक है कि हमें बाहरी रूप से देखते हैं, वो देखते हैं बाहरी लेयर को, यानी हमारे शरीर को, हमारी शक्ल को देखते हैं, वैसे समझते हैं कि ये व्यक्ति कैसा है, हमारे व्यवहार से हमें समझते हैं। परंतु हम भी तो अपने आप को सिर्फ बाहरी रूप से समझते हैं, हम अपने आप को अपने केंद्र से नहीं समझते हैं। अगर किसी व्यक्ति ने अपनी ज़िंदगी में कभी कोई आईना देखा ही ना हो, कभी कोई मिरर देखा ही ना हो, तो उसे तो पता ही नहीं चलेगा कि उसकी शक्ल कैसी है, वो दिखता क्या है। तो हम अपने आप को भी बाहरी रूप से जानते हैं कि हम बाहर से कैसे दिखते हैं, उसी आधार पर हम निर्णय करते हैं कि हम कौन हैं, हमारा अस्तित्व क्या है, बस इसी चीज़ पर डिपेंड करता है।
जो आईना हमारे घर में टंगा हुआ है उसके आधार पर हम समझते हैं कि हम कौन हैं। बहुत सारे आईने हैं। एक तो ये साधारण आईना है जो घर पे है, ऐसे ही बहुत सारे सूक्ष्म आईने भी होते हैं। जब हम किसी की आंखों में देखते हैं, लोगों की नज़रों में देखते हैं, लोग हमारे बारे में क्या समझते हैं, लोगों का नज़रिया क्या है हमारे लिए, हम अच्छे व्यक्ति हैं या हम बुरे व्यक्ति हैं, हम क्या हैं, लोग हमारे को जो कमेंट्स देते हैं, जो हमें कॉम्प्लीमेंट्स देते हैं, हमें अच्छा कहते हैं, बुरा करते हैं, उस आधार पर हम निर्णय कर लेते हैं कि हम वास्तविकता में क्या है। हम कहीं जा रहे हों और किसी व्यक्ति ने कह दिया कि आज आप बहुत अच्छे लग रहे हैं, तो हम खुश हो जाते हैं। और किसी ने कह दिया कि आज आपने अपनी शक्ल देखी, कैसे लग रहे हो आप, आपको देखकर तो वैराग्य उत्पन्न होता है, लगता है संसार ही छोड़ दो, ऐसी शक्ल दिखती है आपकी, तो आपको इतना दुख होता है, लगता है भीतर से जैसे कोई चीज़ टूट गई, आपका दिल टूट गया, मन ही नहीं करता किसी से बात करने का। तो लोग क्या कहते हैं उसके आधार पर हम निश्चित करते हैं कि हम कौन हैं, हम अपने आप को वैसा सर्टिफिकेट दे देते हैं। लोग क्या कहेंगे इस पर बहुत कुछ हमारा डिपेंड कर जाता है। किसी ने हमारे Facebook को लाइक किया तो हमें खुशी मिलती है कि हमने कोई पिक्चर पोस्ट की और इतने लोगों ने मुझे लाइक किया, लेकिन किसी ने कुछ गलत कमेंट कर दिया तो मन उस दिन उदास हो जाता है। लोगों के जो व्यूज़ हैं उसके आधार पर हम अपने जीवन को जीने लग जाते हैं। हमारे पड़ोसी हमारे बारे में क्या कहेंगे, अगर हम ऐसे कपड़े पहन लेंगे तो हमारे बारे में क्या बोला जाएगा, हम ऐसे जीवन जीना शुरू करेंगे तो फिर लोग हमारे बारे में क्या कहेंगे, तो व्यक्ति डर डर के जीवन जीने लग जाता है। तो ये सारे सूक्ष्म आईने हैं, ये सोशल मीडिया भी एक तरीके का आईना ही है। तो हमने बहुत सारे आईने बना दिए हैं, मिरर्स बना दिए हैं, जिसके आधार पर हम कहने लग जाते हैं कि हम यह हैं, हम अपने आप को वैसा समझते हैं, परंतु अपने केंद्र से हम अपने आप को नहीं समझते हैं। जो अपने केंद्र से अपने आप को समझने लगता है उसे ये बात का आभास होने लगता है कि वो कृष्ण तत्व क्या है, वो जो तत्व हमारे भीतर है वो क्या है, वो तत्व ज्ञान की तरफ बढ़ने लग जाता है। क्या हमने कभी अपने शरीर को समझा है? क्या हमने कभी अपने शरीर को भीतर से देखा है? महावीर स्वामी अपने साधकों से तपस्या कराते थे। वो कहते थे कि तुम बाहर से तो शरीर को देखते हो, परंतु तुम अपने आप को भीतर से भी देखो। अब इसका मतलब क्या होता है? जैसे आप किसी बिल्डिंग के बाहर खड़े हों तो सिर्फ बाहर की दीवार दिख रही है, बाहर जो पेंट है वो दिखता है, परंतु जब आप उसके अंदर प्रवेश करते हैं तो आपको वहाँ पर रखा फर्नीचर दिखाई देने लग जाता है। आपको दिखाई देने लगता है कौन-कौन सी चीज़ें वहाँ पर सजा कर रखी हैं, कौन लोग वहाँ पर बैठे हैं, किस तरह का रहना सहना है, सब आपको समझ आने लगता है। फिर बाहर का दिखना बंद हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही जब कोई साधक अपने भीतर उतरने लगता है, यानी कि अपने आप को भीतर से देखता है, तो वो बाहर से जो शरीर है, जो चमड़ी है, जो स्किन है, उसकी तरफ ध्यान नहीं देता कि मैं कैसा दिखाई दे रहा हूँ, मेरा रूप कैसा दिखाई दे रहा है। वो अंदर से देखता है, जैसे कोई व्यक्ति अंदर खड़ा है शरीर के और अपने आसपास देख रहा है, अपनी हड्डियों को देख रहा है, मांस मज्जा को देख रहा है, जो ब्लड सर्कुलेट कर रहा है उसको देख रहा है, तो उसे फिर शरीर अंदर से दिखाई देने लगता है। तो ऐसी साधना जो व्यक्ति करने लगता है उसके अंदर वैराग्य उत्पन्न होता है, विरक्ति आती है, शरीर के प्रति जो आकर्षण है वो आकर्षण उसका समाप्त होने लग जाता है। लोग लड़ते हैं अपनी इच्छाओं से, तृष्णाओं से, वासनाओं से, लेकिन यदि कोई व्यक्ति अपने भीतर उतरने लगे तो इन सब चीज़ों से वह मुक्त होने लगता है, यानी कि अपने भीतर का जो जुड़ाव है वो शरीर से उसको अलग करने लग जाता है। तो अपने भीतर वह जुड़ता है। और जो व्यक्ति अपने आप को भीतर से जानना शुरू करता है, यानी कि अपने शरीर को भीतर से देखना शुरू करता है, वो अपने केंद्र को भी पहचान जाता है। क्योंकि केंद्र की तरफ मुड़ने का मतलब क्या है कि शरीर से हम डिस्कनेक्ट हो गए, वहाँ से हमारी डिटैचमेंट हो गई और हम अपने केंद्र से जुड़ गए। तो जो सबको देख रहा है, जो साक्षी है, जो सबको समझ रहा है, बस वहाँ तक हमें पहुँचना है। तो कृष्ण कहते हैं सबके हृदय में स्थित। तो हृदय का मतलब यह नहीं कि वो पंपिंग स्टेशन, वो पंप जो ब्लड को सारे शरीर में फेंक रहा है, उसका मतलब नहीं है। कोई एनाटॉमी की बात नहीं हो रही है कि जो शरीर में हृदय है हम उसकी बात कर रहे हैं। ये जो हृदय है जिसके बारे में कृष्ण कहते हैं, यह कुछ और ही बात है। जो हृदय है अगर उसको अगर रिप्लेस कर दिया जाए, कोई आर्टिफिशियल हार्ट लगा दिया जाए, कोई ट्रांसप्लांट कर दिया जाए, तो इसका मतलब ये नहीं कि व्यक्ति कभी प्रेम नहीं कर पाएगा, वो कभी समझ नहीं पाएगा। ये हृदय का मतलब है जो अस्तित्व हमारे अंदर धड़कता है, वो जो आत्म तत्व है उसकी बात हो रही है। कितने योगी होते हैं जो एक्सपेरिमेंट करके दिखाते हैं, प्रयोग करके दिखाते हैं कि कैसे वो अपनी हार्ट बीट को रोक लेते हैं। कहते हैं ब्रह्म योगी ने 1930 के अंदर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, रंगून में और भी बहुत देशों के अंदर प्रयोग करके दिखाए कि कैसे वो अपने हृदय की धड़कन को रोक लेते थे। 10 मिनट तक रोक लेते।
तो जो डॉक्टर्स होते थे वो सर्टिफिकेट देते कि ये व्यक्ति मर गया है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि जब मैं हृदय की धड़कन रोक लूँ तो सारे परीक्षण करके देख लेना और फिर सर्टिफिकेट देना कि मैं ज़िंदा हूँ या मर गया। फिर दस मिनट के बाद वो फिर ज़िंदा हो जाते थे। तो डॉक्टर्स भी हैरान होते कि व्यक्ति कैसे कर पा रहा है। तो वह डॉक्टर्स जो है सर्टिफिकेट वापस मांगते कि कहीं हम फंस ही ना जाएं, हमने तो लिखा था कि तुम मृत हो और तुम तो जीवित हो। तो ब्रह्मयोगी कहते इसका मतलब है जिसे तुम मृत्यु कहते हो वो मृत्यु नहीं है, और निश्चित ही वह मृत्यु नहीं है। सिर्फ जो शरीर से बाहर से जानते हैं वो लोग अपने आप को भीतर से नहीं समझते कि वो आत्म तत्व को समझें। आत्मा जो है वो अमर है, शरीर नश्वर होता है। तो सब शरीरों के अंदर जो आत्म तत्व है वो कृष्ण तत्व ही है। उस तत्व को हमें समझना है। जैसे अलग-अलग बल्ब्स होते हैं, अलग-अलग रंगों के बल्ब हो, कोई रेड हो, कोई येलो हो, कोई ब्लू हो, कोई ग्रीन हो, लेकिन उनके अंदर जो ऊर्जा प्रवाहित होती है, जो इलेक्ट्रिसिटी है, वो इलेक्ट्रिसिटी जो है वही कृष्ण तत्व है। उसी तत्व को हमें समझना है और जो समझने लग जाता है उसकी दृष्टि कैसे होती है। जो ऐसा संत होता है या मोक्ष का साधक होता है वो सभी में उसी आत्मा, आत्मा का, उसी कृष्ण तत्व का दर्शन करने लगता है। फिर वो समझ जाता है कि किसी को चोट पहुंचाना, किसी का अहित करना, किसी का बुरा करना तो मेरा ही बुरा करना है, मैं स्वयं का ही बुरा कर रहा हूँ। तो जिसने नारायण के दर्शन करने शुरू कर दिए सभी जीवों के अंदर, वो सभी का मित्र हो जाता है। सभी के प्रति उसके हृदय में करुणा और प्रेम बहने लग जाता है। बस हम भी वहाँ तक पहुँच जाएं, इसका हमें प्रयास करना है। और मैं कौन हूँ, अगर हम इसकी साधना करने लग जाएं और परमात्मा से जुड़ें, गुरु तत्व से जुड़ें, तो हमारे जीवन का उद्धार हो सकता है। सभी को hariom.